हेलो नमस्कार। कक्षा 12 के सिलेबस में डे 185 और मैं ANIl SAKARWAL और हम नेक्स्ट टॉपिक शुरू कर रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक या नेक्स्ट चैप्टर ही शुरू कर रहे हैं। इसमें हम photo electric effect and matter wave, प्रकाश विद्युत प्रभाव और द्रव्य तरंगे, प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं द्रव्य तरंगें। इसमें हम प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में बेसिकली पढ़ेंगे, पूरी डिटेल द्रव्य तरंगों के बारे में पढ़ेंगे, द्रव्य तरंगें क्या होती हैं। सबसे पहले इसके अंदर बात करते हैं हम एक दो कॉमन बातें, प्रकाश विद्युत प्रभाव की बात हम बाद में करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे KARYA FALAN की, WORK FUNCTION फाई से लिखते हैं। कुछ दो तीन टर्म्स है इसके अंदर बहुत महत्वपूर्ण है जो आगे काम आने वाली है पूरे चैप्टर में। देखो सबसे पहली बात तो ये है कि धातु में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो मुक्त रूप से गति करते रहते हैं, किधर भी जिग जैग मोशन करते रहते हैं, लेकिन कभी भी इससे बाहर नहीं आ सकते, धातु के पृष्ठ से बाहर नहीं आ सकते। धातु में मुक्त रूप से गति करते रहते हैं लेकिन धातु की सतह से बाहर नहीं आ सकते। क्यों नहीं आ सकते हैं? क्योंकि धातु की सतह को जब भी ये इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, प्लस आवेश आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन की कमी को किससे शो करते हैं, प्लस से शो करते हैं। कहीं से इलेक्ट्रॉन निकलता है तो वहां क्या आ जाता है, प्लस आ जाता है। तो ये जो सतह है धनावेशित सतह, ये इसको क्या करती है, अपनी ओर आकर्षित करके रखती है। इसका मतलब ये जो सतह है वो एक बैरियर का काम करती है, एक अवरोध का काम करती है। क्या काम करती है? अवरोध का काम करती है, जो इलेक्ट्रॉन को धातु की सतह को छोड़ने नहीं देता है, अवरोध। इस अवरोध को कहते हैं धातु का PRASHTHIY AVRODH, surface barrier, surface barrier, surface barrier कहते हैं। लेकिन तो इसका मतलब ये नहीं है कि इलेक्ट्रॉन कभी धातु से निकलेगा ही नहीं, इसका ये मतलब ये नहीं है। ये यहाँ एक निश्चित ऊर्जा से ही बंधा रहता है। अगर इलेक्ट्रॉन को उससे ज्यादा ऊर्जा दे दी जाए तो इस PRASHTHIY AVRODH को वो तोड़ सकता है और बाहर आ सकते हैं और गति कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि इसको ऊर्जा कैसी दी जाती है, कितनी दी जाती है, ठीक है। तो इसके यहाँ इलेक्ट्रॉन एमिशन की जो प्रोसेस है, इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन की, वो भी अलग अलग तरीके से होती है। उसमें से एक प्रोसेस जो है वो है प्रकाश विद्युत प्रभाव, कि प्रकाश धातु की सतह पर डाला जाए तो प्रकाश ऊर्जा जो है वो इलेक्ट्रॉन को मिले, उस ऊर्जा को ग्रहण करके इलेक्ट्रॉन धातु की सतह से बाहर निकल जाए, उस घटना को कहते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव। सबसे सिंपल घटना प्रकाश विद्युत प्रभाव यही है। सोलर प्लांट जो होते हैं वो सारे इसी पर काम करते हैं कि धूप गिरती है, वहां प्रकाश गिरता है तो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, उत्तेजित होते हैं और गति करने लगते हैं। जो संयोजी बैंड है वहां से चालन बैंड में पहुंचते हैं। उनकी बात हम इलेक्ट्रॉनिक्स में करेंगे डिटेल से, अभी हम इसी पे रहते हैं धातु पर ही। धातु में क्या रहता है, इलेक्ट्रॉन मुक्त रूप से गति कर सकते हैं लेकिन पृष्ठ के अवरोध को पार नहीं कर सकते, पृष्ठ को पार नहीं कर सकते हैं, इसे कहते हैं धातु का PRASHTHIY AVRODH. क्लियर? आगे बात समझ। दूसरी बात इसके अंदर अब क्या होगा कि अगर इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा दे दी जाए, इतनी ऊर्जा दे दी जाए कि वो PRASHTHIY AVRODH को पार कर सके। जैसे इलेक्ट्रॉन मान लो यहाँ है, यहाँ है, तो यहां से इसके लिए ऊर्जा चाहिए जो इसको इस सतह से निकलने के काम आएगी कि इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाए। वो सतह तक पहुंचने के लिए जो आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा है वो धातु का क्या कहलाती है, KARYA FALAN कहलाती है। तो KARYA FALAN है क्या बेसिकली? KARYA FALAN जो है वो एनर्जी है। क्वेश्चन यहां तक भी पूछ लिया जाता है, इतना बारीक क्वेश्चन सिंपल सा, कि KARYA FALAN का मात्रक क्या है। तो KARYA FALAN पता होना चाहिए, ऊर्जा है, ऊर्जा है तो मात्रक क्या है, जूल है। ऊर्जा का जो मात्रक होता है सामान्य एमकेएस के अकॉर्डिंग देखें तो क्या होता है, जूल होता है। ठीक है, यहाँ एक छोटा मात्रक यूज करते हैं एनर्जी का, इलेक्ट्रॉन वोल्ट, उसकी बात हम करेंगे पूरे चैप्टर में। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन को धातु की PRASHTHIY AVRODH को पार करने के लिए आवश्यक ऊर्जा। अब ये ऊर्जा कौन सी है, केवल PRASHTHIY AVRODH को। देखो छोटी छोटी बातें हैं, ये अगर ध्यान रहेगी तो समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। ये ऊर्जा कौन सी है, केवल ये पृष्ठ का अवरोध है तो इसको पार करने के लिए, आगे जाने की नहीं है। ठीक है, अगर ऊर्जा ज्यादा है तो वो दो भागों में विभाजित हो जाएगी। आइंस्टाइन की थ्योरी हम पढ़ेंगे आगे कि दो भागों में विभाजित हो जाएगी। एक भाग तो KARYA FALAN के रूप में काम आएगा। KARYA FALAN क्या है, जो PRASHTHIY AVRODH को क्रॉस कर ले। बाकी बची हुई ऊर्जा किस में काम आएगी, इसको गतिज ऊर्जा दे देगी, उतनी स्पीड से ये आगे गति कर जाएगा। तो PRASHTHIY AVRODH है क्या, KARYA FALAN है क्या? PRASHTHIY AVRODH को पार करने के लिए न्यूनतम ऊर्जा होती है, वो क्या कहलाती है, KARYA FALAN. तो दो बातें आ गई इसके अंदर, एक तो PRASHTHIY AVRODH आ गया वो हमें पता हो, दूसरा हमें पता हो KARYA FALAN पता हो। क्लियर? फिर उसके बाद आगे की बात होगी। तो PRASHTHIY AVRODH को अगर हम बात करें तो पहली बात हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन धातु में मुक्त रूप से गति कर सकता है, करता है, परंतु धातु की सतह से बाहर नहीं आ सकता। कारण भी लिखे तो आप ये भी लिख सकते हैं, जैसे ही इलेक्ट्रॉन सतह से बाहर आता है यहाँ धनावेश उत्पन्न होता है जो उसे आकर्षित कर लेता है, ठीक है, वरना इसकी आवश्यकता नहीं है, आप उसमें शो कर सकते हैं। नहीं आ सकता, अतः यह अवरोध PRASHTHIY AVRODH कहलाता है, PRASHTHIY AVRODH कहलाता है। अब आती है मेन बात KARYA FALAN की। यहाँ लिख रहा हूं मैं KARYA FALAN, फाई से लिखते हैं WORK FUNCTION. इसके बारे में जरूर ध्यान रखना, ये पूछ लेते हैं भी शॉर्ट क्वेश्चन में, ठीक है। दो तीन चीजें हैं, ज्यादा नहीं है। KARYA FALAN है क्या? इलेक्ट्रॉन को धातु की सतह पार करने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा है, न्यूनतम ऊर्जा, ठीक है। यानी यहां तक आने में जो ऊर्जा चाहिए वही है KARYA FALAN, उससे आगे की KARYA FALAN नहीं है, उससे आगे की गतिज ऊर्जा है, ठीक है। तो धातु की सतह को, सतह के या PRASHTHIY AVRODH, ये लिख दो, को पार करने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा धातु का KARYA FALAN कहलाती है, ठीक है। इसे फाई से लिखते हैं, मात्रक होता है इसका इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब ये ध्यान रखें कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है? ऊर्जा का मात्रक है, ऊर्जा का मात्रक है। इसका मतलब KARYA FALAN क्या है? KARYA FALAN एक ऊर्जा है, क्लियर। ऊर्जा का जो छोटा मात्रक है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, नॉर्मल जो हम यूज करते हैं एमकेएस के अकॉर्डिंग वो जूल है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट हमें जरूरत रहेगी, इस बात को ध्यान रख लें आप, हमें जरूरत रहेगी। न्यूमेरिकल्स इस चैप्टर से पूछे जाते हैं तो अगले चैप्टर से भी पूछे जाते हैं, तो जहां एनर्जी का यूज करेंगे हम इन एक दो चैप्टर में, वहां सारी एनर्जी हम किस में यूज करेंगे? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। लेकिन जब क्वेश्चन में यूज करेंगे तब हमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट में पुट नहीं करनी है, तब हमें उसको जूल में कन्वर्ट करना है, जूल में। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कैसे कन्वर्ट करते हैं? ई का मान रख दो आप, आवेश का मान 1.6 गुणा 10 की पावर -19 कूलाम, तो ये कन्वर्ट किस में हो जाएगी? जूल में।
अगर आपको दे दिया 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो इसको E से गुणा कर दो, ठीक है। ये कहीं से अलग से नहीं है, ये विभवांतर के सूत्र से ही आई हुई बात है। ये विभवांतर, विभव, विभव क्या होता है? किसी आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक विद्युत क्षेत्र के विपरीत लाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है? विभव कहलाता है। एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। तो यहाँ जब अनंत से किसी बिंदु तक लाते हैं किसी आवेश को, इकाई आवेश को, तो किया गया कार्य विभव कहलाता है, प्रति इकाई आवेश। तो Q0 को लाने में कुल कार्य कितना होगा? W। इकाई आवेश को लाने में क्या होगा? W upon Q0। वो किसके बराबर होगा? वो वोल्टेज के बराबर होगा। तो हम फॉर्मूला क्या यूज करते हैं? V is equal to W upon Q0। अब यहाँ से W देखें तो Q0 इधर आ जाएगा, V into Q0। और यही तो लिखा है, यहाँ इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं हम, तो इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना E है, तो Q0 का मान तो क्या हो गया? E हो गया, और वोल्टेज है ही, और W जो है कार्य ही ऊर्जा होती है, तो यही है KARYA FALAN, ठीक है, यही है। इसीलिए इसका जो मात्रक है वो EV की फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, और वो कहीं अलग से नहीं है, ये रटने की कहीं कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपको कंफ्यूजन रहे विभव की परिभाषा कनेक्ट कर दो, पता चल जाएगा आया कहाँ से सब चीजें। तो ये तो हो गई इसकी बात किसकी, कि इसका जो मात्रक है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। दूसरा इसका मात्रक जूल भी होता है जी, दूसरी बात। तीसरी इसके अंदर महत्वपूर्ण बात आती है न्यूनतम और अधिकतम KARYA FALAN किन धातुओं का होता है। बुक में आपके दे रखी है ये बात, एक टेबल दे रखी होगी, तो उसमें हम न्यूनतम अधिकतम के बारे में पूछ लेते हैं, तो वो जरूर आप ध्यान रखें। तो न्यूनतम KARYA FALAN जो होता है, न्यूनतम KARYA FALAN वो सीजियम धातु का होता है, सीजियम, CS से लिखते हैं सीजियम, और इसका KARYA FALAN होता है 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये वैल्यू ध्यान रखनी है, वो पूछ लेते हैं। और दूसरी बात आती है प्लेटिनम धातु की, प्लेटिनम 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 PT से लिखते हैं, इसका मान होता है 5.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये होती है अधिकतम। बाकी वो धातुएं जो इनके मध्य में होती है, ये न्यूनतम है और ये अधिकतम है, तो कम से कम अधिकतम न्यूनतम का हमें इसमें पता रहे, ठीक है। एक बात और हम इसमें कर लेते हैं अभी साथ ही, कि धातु के PRASHTHIY AVRODH को पार करने के लिए जो हमें ऊर्जा चाहिए वो किस पे निर्भर करेगी? वो प्लांक थ्योरी के अकॉर्डिंग ऊर्जा देखें तो E is equal to होता है h nu. H यहाँ कांस्टेंट है, तो E किसके समानुपाती है? न्यू के। न्यू क्या होती है? आपतित प्रकाश की आवृत्ति। आवृत्ति, इसका मतलब ऊर्जा किसके समानुपाती है? आवृत्ति के समानुपाती है। तो जो हम बाहर से प्रकाश दे रहे हैं या कोई भी एनर्जी किसी भी माध्यम से दे रहे हैं, तो वहां किस पे डिपेंड करेगी एनर्जी का मान? आवृत्ति पे डिपेंड करेगा। तो ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन को सतह से बाहर निकालने के लिए न्यूनतम आवृत्ति की आवश्यकता होती है।
न्यूनतम निश्चित आवृत्ति की आवश्यकता होती है, तो ही उतनी ऊर्जा का प्रकाश आपतित होगा जिससे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके और सतह से बाहर निकल जाएगा। उस न्यूनतम आवृत्ति को कहते हैं DEHLI AAVARTI, THRESHOLD FREQUENCY, DEHLI AAVARTI। ये परिभाषा महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण है। DEHLI AAVARTI, DEHLI AAVARTI, THRESHOLD FREQUENCY तो का हम बहुत ज्यादा यूज करेंगे सभी में, थोड़ा सा ध्यान रख लें। DEHLI AAVARTI, तो आवृत्ति ही क्यों ले रहे हैं? क्योंकि ऊर्जा किस पे निर्भर करती है? आवृत्ति पे निर्भर करती है। तो न्यूनतम आवृत्ति होगी, निश्चित न्यूनतम आवृत्ति, तो न्यूनतम ऊर्जा होगी। वो न्यूनतम ऊर्जा कितनी है? इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में जो काम आ रही है वही तो है KARYA FALAN, वही है ना KARYA FALAN। तो KARYA FALAN के अकॉर्डिंग ऊर्जा जो है, उस ऊर्जा के अकॉर्डिंग जो आवृत्ति है, क्योंकि आवृत्ति से ऊर्जा बनेगी, तो उसको ही क्या कहेंगे? उसको ही DEHLI AAVARTI कहेंगे। तो डिफाइन कैसे करेंगे? वह निश्चित न्यूनतम आवृत्ति जिसका प्रकाश धात्विक सतह पर आपतित करने पर इलेक्ट्रॉन PRASHTHIY AVRODH को पार कर सकता है और धातु की सतह को छोड़ सकता है, उसे कहते हैं DEHLI AAVARTI। दहलीज क्रॉस कर देते हैं बाउंड्री, ठीक है। उसके बाद में कहीं जाए चाहे, लेकिन वो मिनिमम जो क्राइटेरिया वो है, वो दहलीज है वो। तो इसको क्या लिखेंगे? वह निश्चित न्यूनतम आवृत्ति जिसका प्रकाश आपतित करने पर इलेक्ट्रॉन धातु की सतह से उत्सर्जित हो जाता है या मुक्त हो जाता है, DEHLI AAVARTI कहलाती है। ये बाद में फिर हम बात करेंगे इसके आगे एक बार और, तो इसको लिख लिया अभी, तो फिर हम नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे आगे की कि प्रकाश विद्युत प्रभाव शुरू करेंगे अब हम, जो इसका मेन टॉपिक है। और एक क्वेश्चन डेफिनेटली 500% एक क्वेश्चन जो है वो जरूर इसके अंदर आएगा बोर्ड परीक्षा के अंदर, प्रकाश विद्युत प्रभाव में से। इसके दो तीन बातें करेंगे, ग्राफिकल पार्ट करेंगे हम इसके अंदर, ग्राफ बना बना के सारी चीजें आएंगी, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूरा थोड़ा सा बेसिकली समझना उसको, दिक्कत कुछ भी नहीं आएगी, उसकी हम बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में।